Hello everyone, welcome to Target for IQ, myself Ravindra Kumar. तो आज डिस्कस करेंगे uk apo mains में जो आपका हिंदी आती है और उसके टॉपिक के बारे में। टॉपिक का नाम होगा उपसर्ग और प्रत्यय। ठीक है, जैसे कि हम सिलेबस वगैरह का सारा का डिस्कशन आपका कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में, नहीं देखा तो आप जाकर देख सकते हैं। और उपसर्ग प्रत्यय के बारे में आप आज हम इस टॉपिक की चर्चा करेंगे। अगर आप इसका पीडीएफ, नोट्स और क्लासेस सभी चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज या कॉल कर सकते हैं पिछहत्तर डबल जीरो ग्यारह जीरो तीन सौ चौदह पर। यहाँ पर आपको जो भी टॉपिक है पहले सारा सिलेबस कवर किया जाएगा, फिर उसके बाद जो हमारे प्रीवियस सेट हैं उनकी वोकैब्स वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ कवर की जाएंगी। ठीक है, चलिए उपसर्ग और प्रत्यय के बारे में जान लेते हैं। देखिएगा, बेसिकली जो आपका उपसर्ग और प्रत्यय है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक तो है ही और सिंपल भी है। ताकि यहाँ से आप अच्छे से जो आपके फाइव मार्क्स हैं वो पूरे में से पूरे बना सकते हैं ईजिली, क्योंकि दस पंद्रह शब्द आएंगे वहाँ पर, आप उनमें से पांच उपसर्ग या पांच प्रत्यय छांटेंगे, वो सिंपल है। ठीक है, अब जो उपसर्ग है उसके बारे में थोड़ा जान लीजिएगा। उपसर्ग और प्रत्यय दोनों एक साथ देखिएगा, उपसर्ग और प्रत्यय को। जनरली उपसर्ग, अब ये कन्फ्यूज़न होता है एग्ज़ाम टाइम में, थोड़ा बहुत हो जाता है कभी-कभी, वैसे आपको होना नहीं चाहिए कि जो उपसर्ग है प्रत्यय है वो बाद में है या पहले है, इस टाइप से कंट्रोवर्सी हो जाती है। तो आप सिंपल लॉजिक लगा दीजिएगा वहाँ पर कि ए आ ई उ, मतलब पहले हमारा उ वर्ड आता है इसलिए वो शब्द के पहले लगेगा, यानी कि उपसर्ग, और प्रत्यय बाद में। ये तो एक देसी सा मतलब अपना सिंपल तरीका हो गया। अब उपसर्ग क्या होता है, आप परिभाषा भी काफ़ी पढ़ते हैं कि शब्द के पूर्व कोई भी शब्द, मतलब उसके पूर्व या पहले आकर के जो परिवर्तन उसमें करता है वही क्या कहलाता है, उपसर्ग। अब प्रत्यय क्या होता है, किसी शब्द के बाद में जो अक्षर या शब्द या अवयव जुड़ करके जो भी परिवर्तन करता है वह क्या कहलाता है, प्रत्यय। दोनों में सिंपल बात यह है कि अर्थ दोनों में बदल जाता है। भाई जाहिर सी बात है, अगर किसी शब्द में आप कुछ भी ऐड करेंगे शुरू में या बाद में तो उसका अर्थ तो सिंपल ही बदलेगा। अब जैसा हम पहले उपसर्ग की बात करेंगे, उपसर्ग के कुछ एग्जाम्पल देखेंगे आपके। जैसे हमने लिखा अतिकाल, ठीक है, अतिकाल। अब आप इस जो हमारा उपसर्ग है उसमें एक उपसर्ग काफ़ी यूज़ होता है अति, तो इसमें अति उपसर्ग है। अब जनरली हमारा जो उपसर्ग होते हैं वो तीन होते हैं वैसे संस्कृत के, और हिंदी के और उर्दू के। आपको पता होना चाहिए कौन सा उपसर्ग है। आपसे ये नहीं पूछ रहा कि कौन सा ये कौन सी भाषा का उपसर्ग है, आपको ये पता होना चाहिए कि यह इसमें कौन सा उपसर्ग है या प्रत्यय है। अब जैसे आपसे पूछता है कि अत्याचार में कौन सा उपसर्ग है, तो ये याद ही रखने पड़ेंगे आपको। तो अत्याचार में भी अति उपसर्ग होता है। और ये कुछ इंपॉर्टेंट उपसर्ग होंगे जो प्रीवियस होंगे और जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो उनका कॉम्बो एक जगह आपको पीडीएफ बना करके प्रोवाइड करा दिया जाएगा टेलीग्राम पर ही, ठीक है। जैसे और है आपका अतिचार है, तो इसमें भी कौन सा उपसर्ग है? अतिचार, अति यहाँ पर उपसर्ग है, ठीक है। अतिशय, उसमें भी अति है। अब एक और होता है इसमें अधि, ये सब उपसर्ग ही हैं। जैसे अधिकार आपने लिखा तो इसमें उपसर्ग क्या हो गया? अधि, अधिकरण लिखा या अध्यक्ष लिखा, इस टाइप से। जैसे एक और उपसर्ग है सु, ठीक है। जैसा आपने कर्म लिखा उससे पहले सु जोड़ दिया तो सुकर्म हो गया। गम लिखा उससे पहले शु जोड़ दिया तो सुगम हो गया, ठीक है। तो ये हमारा उपसर्ग है। इस टाइप से हम इनको कवर करेंगे। जैसे कि आपका अगोचर है, अब अगोचर में क्या उपसर्ग जुड़ा हुआ है, यानी कि गोचर पूर्णतः शब्द अपने आप में और ए उसमें जोड़ दिया तो ये क्या बन गया, एक मतलब शब्द बन गया उपसर्ग अगोचर। अब जैसे नीति है, आपने शब्द लिखा नीति, इससे पहले हमने ए को जोड़ दिया तो अनीति बन गया, तो शब्द भी बदल गया, ठीक है, अर्थ भी बदल गया। नीति मतलब एक बिल्कुल रूल्स एंड रेगुलेशंस, अनीति मतलब बिना रूल्स एंड रेगुलेशंस के। तो इस टाइप से बात कर लेते हैं थोड़ी हमारे प्रत्यय के बारे में बात कर लेते हैं। तो उपसर्ग जैसा भी है आपको जो उसमें डिस्कस किया गया है। अब बात सारी ये रहती है कि हम कितने उसमें कवर करें जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। बस इसी तरीके से शब्दों में पता लगाना हमें। और प्रत्यय की बात करें तो प्रत्यय वही कि मतलब शब्दों के लास्ट में जो अंत में मतलब उसमें जुड़ेंगे, अंत में शब्द या अक्षर जो भी जुड़ेगा वही क्या होगा, प्रत्यय कहलाएगा। अब प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, ये तो आपको बहुत सिंपली परिभाषिक तौर पर बताया जा रहा है। जैसे एक प्रत्यय होता है आपका कृत प्रत्यय। कौन सा होता है? कृत प्रत्यय। कृत प्रत्यय क्या होता है, जो हमारी धातु मतलब क्रिया होती है, वर्ब होती है, उसमें जो प्रयोग होता है वो कृत प्रत्यय का होता है। कैसे होता है, जैसे आप कोई भी एग्जाम्पल लीजिएगा, एक शब्द है इसमें एक जानना, ये क्या है आपकी क्रिया है, ठीक है। अगर इसमें हम वाला ऐड कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, जानने वाला। तो ये एक परिवर्तन हुआ इसमें, यानी कि ये किसका रूप बन गया, कृत प्रत्यय का, ठीक है, जानने वाला। मतलब क्रिया में जो हमने शब्द जोड़ा है उससे जो परिवर्तन हुआ है वह क्या कहलाया है हमारा, कृत प्रत्यय। कृत प्रत्यय को ही हम क्या कहते हैं, कृदंत। जाहिर सी बात है कृदंत ही उसको बोलेंगे। तद्धित प्रत्यय, अब इसका एक प्रकार हमने प्रत्यय का देखा कृत प्रत्यय, यानी कि जो क्रिया के लास्ट में जो भी शब्द जुड़ेगा उससे जो परिवर्तन होगा वह कृत प्रत्यय होगा। एक इसका दूसरा प्रकार है तद्धित प्रत्यय का। अब ये तद्धित प्रत्यय क्या है इसके बारे में भी जान लेते हैं। तद्धित प्रत्यय आपका जो शब्द आपके क्रियाओं को छोड़कर, मतलब इसमें क्रियाओं में ऐड नहीं होगा, जो भी बचे, संज्ञा हुआ आपका, सर्वनाम हुआ, विशेषण हुआ, इन सभी में जो बाद में शब्द जुड़ेंगे या अक्षर लगेंगे वही क्या कहलाएंगे हमारे तद्धित प्रत्यय कहलाएंगे। ठीक है, पारिभारिक पारिभाषिक तौर पर आपको बताया जा रहा है, बस आपको तो ये बताना है लास्ट में कि किस में प्रत्यय है, क्या इसमें प्रत्यय यूज़ हुआ है या उपसर्ग यूज़ हुआ है। ठीक है, अब जैसे आपने एक जैसे लूटना, तो लूटना अपने आप में क्या है, संज्ञा है। अब यहाँ पर लूट जो है, लूट आपका इसमें जो किस प्रकार से प्रत्यय यूज़ हुआ देख लेते हैं। जैसे लूट शब्द है आपका, तो इसमें हमने ना जोड़ दिया तो ये लूट संज्ञा, तो लूटना, ठीक है, तो लूटना क्या हो गया पूरा, ये तद्धित प्रत्यय। अब जैसे आपका चमक है, ठीक है, चमक विशेषण है, इसमें हमने ना जोड़ दिया तो ये क्या हो गया, चमकना। तो ये हमारे सभी क्या हैं, इस टाइप से तद्धित प्रत्यय हैं। तद्धित प्रत्यय हमने देख लिए और प्रत्यय इसी प्रकार से आपके यूज़ होंगे। जैसे और कुछ इंपॉर्टेंट प्रत्यय हम देखेंगे, जैसे तीरंदाज, तीरंदाज, तो तीर प्लस अंदाज, तो इसमें क्या प्रत्यय यूज़ हुआ आपका, अंदाज। इस टाइप से इसमें आपको प्रत्यय देखने को मिलेंगे। और जैसे खजांची काफ़ी बूझा जाता है ये भी, तो खजांची में क्या है, जो आपका प्रत्यय यूज़ हुआ है वो ची, यानी खजान प्लस ची। कुछ प्रत्यय आप देखिएगा, जैसे जोड़ा है तो जोड़ा में जोड़ प्लस आ, यानी कि जोड़ा, इस टाइप से प्रत्यय देखने को आपको मिलेंगे। ओवरऑल अगर आप इस टॉपिक को कर लेते हैं अच्छे से, ज़्यादा इसमें थोड़ा सा ही ध्यान देने की ज़रूरत है, और भी आप समझिएगा, आप आराम से बता देंगे। जैसे एक प्रत्यय है, अब आपसे पूछा जाए कार्मिक में कौन सा प्रत्यय है, तो आप कैसे करेंगे, कर्म प्लस इक, यानी कि कार्मिक। धार्मिक में आप सिंपली बता देंगे कि धार्मिक में कौन सा प्रत्यय है, धर्म प्लस धर्म प्लस इक मतलब धार्मिक। ठीक है, तो सिंपली ओवरऑल अगर बात करें तो इनके कोई रेगुलेशंस नहीं होते, बस हमें ये पता होना चाहिएगा कि आ से कौन कौन से बन सकते हैं, ई लास्ट में जिनका है उनसे कौन कौन से बन सकते हैं, आल जिसके लास्ट में आएगा उनसे कौन कौन से प्रत्यय बन सकते हैं। तो कुछ चुनिंदा ही शब्द या अवयव होंगे जिनके लास्ट में जुड़ने पर प्रत्यय में परिवर्तन होगा, उन्हीं के बेसिस पर हम शब्द करेंगे। सपोज़ आप मान लीजिएगा कि आर जिसके लास्ट में आएगा, जैसे दूधार, तो इसके मिलने से दू प्लस दूध प्लस आर यानी कि दूधार, तो इसके मिलने से प्रत्यय में परिवर्तन हो रहा है। तो कुछ इंपॉर्टेंट शब्द या अवयव होंगे जो उपसर्ग के भी होंगे, जैसे अति से जुड़ करके उपसर्ग में परिवर्तन होगा, या अधि जो आपका शब्द है इसके जुड़ने से परिवर्तन होगा, जैसे अधिकार है, या अप जो उपसर्ग है इसके जुड़ने से परिवर्तन होगा, जैसे अपकीर्ति है। तो इन्हीं के बेसिस पर हम शब्द करेंगे। कुल मिला के जो हमारा टॉपिक है वो जो हम करेंगे ऑन द बेसिस ऑफ जो प्रीवियस हैं, जो प्रीवियस सेट हैं आपके, उन्हीं के बेसिस पर करेंगे। ठीक है जी। तो इस टॉपिक के बारे में डिस्कस किया है, बाकी आप अपनी कमेंट में राय ज़रूर दें और ज़्यादा जानकारी आप हमारे पचहत्तर डबल जीरो ग्यारह जीरो तीन सौ चौदह नंबर पर ले सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।